सदगुरु के उपदेश का लाया एक विचार, जे सदगुरु मिलते नहीं जाते नरक द्वार। नरक द्वार में दूत सब करते खेचा तान, उनसे कभू ना छूटते फिरते चारों खान। चार खानी में भरमते कभू ना लगते पार, सो फेरा सब मिट गया मेरे सदगुरु के उपकार। इन चंद पंक्तियों में पूर्ण सदगुरु की महिमा बयान की गई है और बताया गया है कि नर्क के कष्ट व मृत्यु के दुख से केवल एक पूर्ण सदगुरु ही हमें बचा सकते हैं। वर्तमान में गुरुओं की कोई गिनती नहीं है। नगर नगर, शहर शहर, गांव गांव में अनेकों गुरु देखने को मिलते हैं। भक्ति सभी करते हैं, गुरु भी अनेकों ने धारण किए होते हैं, लेकिन फिर भी हम देखते हैं कोई किसी बीमारी से ग्रस्त है तो कोई किसी बीमारी से, कहीं कोई दुर्घटना हो जाती है तो कहीं महामारी आ जाती है। भगवान कुछ भी कर सकते हैं, ऐसा कहते तो सभी हैं, लेकिन जब उन गुरुओं के द्वारा बताए गए समाधान काम नहीं करते तो अंत में साधक को कह दिया जाता है कि पाप कर्म का दंड तो आपको भोगना ही पड़ेगा। राम जी और कृष्ण जी ने भी तो अपने किए का फल प्राप्त किया था, और ऐसा कहकर इस चैप्टर को क्लोज कर दिया जाता है। यही कारण है कि अनेकों लोग आज नास्तिकता की ओर जा रहे हैं। आदरणीय संत गरीबदास जी महाराज जी ने इस बारे में कहा है, तत्व भेद कोई ना कहे राय झूमकरा, पैसे ऊपर नाच सुनो राय झूमकरा, कोट्यों मध्य कोई नहीं राय झूमकरा, अरबों में कोई गरक सुनो राय झूमकरा। इसमें बताया गया है कि एक पूर्ण सदगुरु के अलावा जितने भी संत, महंत व गुरु होंगे, वो लोगों की भावनाओं से खेलकर उनका एक ही उद्देश्य होगा, जो कि है पैसा कमाना। समाज के हित से उन्हें कोई भी मतलब नहीं होगा। संत गरीबदास जी महाराज जी ने आगे बताया है कि करोड़ों में भी नहीं, अरबों में कोई एक होगा जो कि गर्क होगा, यानी कि पूर्ण आध्यात्मिक ज्ञान से परिचित होगा और हमारा मुक्तिदाता होगा। अब जहाँ तक रही पूर्ण सदगुरु की पहचान की बात, तो पूर्ण सदगुरु की पहचान उनके शिष्यों की संख्या से नहीं बल्कि उनके ज्ञान से होती है। आज तक किसी भी धर्मगुरु ने हमें हमारे पवित्र शास्त्र खोलकर नहीं दिखाए। हम कहाँ से आए हैं, मरने के बाद हम कहाँ जाएंगे, हम मर ही क्यों रहे हैं? लोग भक्ति भी करते हैं फिर भी इतने दुखी क्यों हैं? परमात्मा एक है, ये तो सभी जानते हैं, लेकिन वो एक परमात्मा है कौन? ऐसे अनेकों प्रश्न जो कि आज तक एक अनसुलझी गुत्थी की तरह हमारे दिमाग में ही रह जाते थे, एक संत ने उनके प्रमाण सहित जवाब दिए हैं और सिद्ध कर दिया है कि परमात्मा एक है और उनका नाम कबीर है। उन संत का नाम है जगत गुरु तत्वदर्शी SantRampaljiMaharaj. SantRampaljiMaharaj जी एकमात्र ऐसे संत हैं जो कि सभी धर्मों के पवित्र शास्त्रों को आधार बनाकर सब कुछ प्रमाणित करते हैं।
दस दस प्रमाण देकर एक चीज़ को वो प्रमाणित करते हैं। वो एकमात्र ऐसे गुरु हैं जिन्होंने बताया है कि पाप कर्म का दंड कट सकता है और कबीर परमात्मा की शक्ति इतनी ज़्यादा है कि वो अपने साधक की उम्र तक बढ़ाकर सौ वर्ष की आयु तक प्रदान कर सकते हैं। SantRampaljiMaharaj जी से नाम दीक्षा लेकर ला इलाज बीमारियां जैसे कि कैंसर, एड्स आदि पूरे तरीके से ख़त्म हो जाती है और अनेकों लोगों को जीवन दान भी प्रदान हुआ है। जहां एक तरफ इस मनुष्य का मुख्य उद्देश्य केवल पैसा एकत्रित करना ही रह गया था, वहीं दूसरी ओर SantRampaljiMaharaj जी ने अपने मंगल प्रवचनों में मनुष्य जीवन के वास्तविक उद्देश्य के बारे में बताया है, जो कि है पूर्ण सदगुरु की शरण में आकर शास्त्र अनुकूल भक्ति कर कर वापस से उस स्थान पर जाना जहाँ पर कोई दुख नहीं है, जहाँ कोई वृद्ध अवस्था नहीं है और जहाँ पर कोई मृत्यु नहीं होती, जिसे कि गीता जी में सनातन परमधाम कहा गया है। SantRampaljiMaharaj जी को पूर्ण सदगुरु हम ऐसे ही नहीं कह रहे। आज आपको प्रमाणित करते हैं कि हमारे धर्म शास्त्रों में क्या लिखा हुआ है पूर्ण सदगुरु के बारे में। गीता जी में लिखा है कि उस सनातन परमधाम की जानकारी जहाँ जाने के बाद साधक फिर इस लोक में नहीं आता, उसे किसी तत्वदर्शी संत से जाकर पूछो। आगे गीता जी में ही अध्याय नंबर पंद्रह श्लोक नंबर एक से चार में तत्वदर्शी संत की पहचान भी बताई हुई है। लिखा है, ऊर्ध्व मूलम अधः शाखम अश्वत्थम प्राहु अव्ययम छंदासी यस्य पर्णानि यह तम वेद सह वेदविद। इसका मतलब है कि तत्वदर्शी संत वो है जो उल्टे लटके हुए संसार रूपी वृक्ष को जड़ से लेकर टहनी व पत्तों तक भाग सहित बता दें, वो वेदों के तात्पर्य को जानने वाले हैं, अर्थात वो तत्वदर्शी संत है। आज तक SantRampaljiMaharaj जी ही एक ऐसे संत हैं जिन्होंने इस उल्टे लटके हुए संसार रूपी वृक्ष के बारे में विस्तार पूर्वक अपने मंगल प्रवचनों में जानकारी दी है, जिससे सिद्ध होता है कि गीता जी जिस तत्वदर्शी संत के बारे में संकेत कर रही है वो SantRampaljiMaharaj जी ही हैं। इतना ही नहीं, जहाँ गीता जी में तत्वदर्शी संत के बारे में लिखा है, वहीं कुरान शरीफ में बाखबर का जिक्र किया हुआ है। लिखा है, वो अल्लाह जिसने छः दिन में सृष्टि रची तथा सातवें दिन तख्त पर जा विराजा, उसकी खबर किसी बाखबर से पूछो। SantRampaljiMaharaj जी ही वो बाखबर हैं जिन्होंने सभी धार्मिक ग्रंथों में से सिद्ध कर दिया है कि अल्लाह का नाम कबीर है। पूर्ण गुरु के बारे में गुरु नानक देव जी ने भी अपनी वाणी में कहा है, सोई गुरु पूरा कहावे, दो अक्षर का भेद बतावे, एक छुड़ावे एक लखावे, तो प्राणी निज घर को पावे। जिसका मतलब है कि पूर्ण सदगुरु वो है जो दो अक्षर के मंत्र जाप के बारे में भेद खोलता है। SantRampaljiMaharaj जी ही एकमात्र ऐसे गुरु हैं जिन्होंने वास्तविक नाम जाप के बारे में विस्तृत जानकारी अपने मंगल प्रवचनों में सभी धर्मों के शास्त्रों के आधार पर दी है। आदरणीय संत गरीबदास जी महाराज जी ने भी अपनी अमृतमय वाणी में कहा है, सदगुरु के लक्षण कहूँ मधुरे बैन विनोद, चार वेद छठ शास्त्र वो कहें अठारह बोध।
सदगुरु के जो बोल हैं वो बहुत ही मधुर होते हैं और वो चार वेद, शास्त्र और अठारह पुराणों में से ही अपना सारा ज्ञान प्रदान करते हैं, जिससे भी सिद्ध होता है कि वो पूर्ण सदगुरु SantRampaljiMaharaj जी ही हैं। स्वयं पूर्ण परमात्मा कबीर जी ने भी गुरु के लक्षण बताए हैं। गुरु के लक्षण चार बखाना, प्रथम वेद शास्त्र का ज्ञाना, दूजे हरि भक्ति मन क्रमवानी, तीसरे समदृष्टि कर जानी, चौथे वेद विधि सब कर्मा, ये चार गुरुगुण जानो मर्मा। इसमें साफ साफ कबीर परमात्मा ने बताया है कि पहला लक्षण पूर्ण गुरु का ये होगा कि उन्हें सभी धर्मों के पवित्र शास्त्रों का ज्ञान होगा। दूसरा लक्षण है कि वो स्वयं शास्त्र अनुकूल भक्ति करेंगे और अपने अनुयायियों से भी वही करवाएंगे। तीसरा लक्षण है कि वो समदृष्टि से सभी को देखेंगे। आपको बता दें कि SantRampaljiMaharaj जी एकमात्र ऐसे संत हैं जो कि अपने सभी शिष्यों को एक ही नज़र से देखते हैं, एक ही समान देखते हैं, किसी भी प्रकार का भेदभाव, चाहे वो जाति के नाम पे हो, चाहे वो धर्म के नाम पे हो, चाहे अमीर और गरीब के नाम पे हो, किसी भी प्रकार का भेदभाव SantRampaljiMaharaj जी नहीं करते और सभी को आशीर्वाद देते हैं। और चौथा और आखिरी लक्षण ये है कि उनके सभी कर्म वेदों में जो विधि लिखी है उसी के अनुसार होंगे। इससे भी सिद्ध होता है कि SantRampaljiMaharaj जी ही पूर्ण सदगुरु है। और तो और वेदों में भी पूर्ण सदगुरु की पहचान बताई है, जहां लिखा गया है कि पूर्ण सदगुरु वो है जो तीन बार में नाम उपदेश प्रदान करते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि SantRampaljiMaharaj जी तीन बारी में ही नाम उपदेश दिया करते हैं। इन सभी प्रमाणों ने पूरे तरीके से सिद्ध कर दिया है कि वो तत्वदर्शी संत, वो सदगुरु और वो बाखबर जिनके बारे में हमारे आदरणीय संत और हमारे धर्मों के शास्त्र बता रहे हैं, वो SantRampaljiMaharaj जी ही हैं। आध्यात्मिकता को तो SantRampaljiMaharaj जी एक सच्ची राह पर लेकर गए ही हैं, लेकिन साथ ही में सामाजिक स्तर पर SantRampaljiMaharaj जी ने जो कार्य किए हैं उनके लिए भी उनका नाम हमेशा शिखर पर ही रहेगा। SantRampaljiMaharaj जी से नाम दीक्षा लेकर मंत्र जाप करने मात्र से लोगों का सालों पुराना नशा पूरे तरीके से छूट जाता है और एक दानव जैसी वृत्ति का इंसान देवता के समान जीवन व्यतीत करने लग जाता है। इतना ही नहीं, दहेज रूपी दानव को भी SantRampaljiMaharaj जी जड़ से ख़त्म कर रहे हैं। SantRampaljiMaharaj जी के सानिध्य में दहेज मुक्त विवाह होते हैं, जिसमें एक भी रुपए का लेन देन नहीं होता, जिस कारण से लड़कियां और उनके माता-पिता एक बेहद सुखद जीवन जी रहे हैं। SantRampaljiMaharaj जी के सभी अनुयायी ठगी, जारी, रिश्वतखोरी इन सभी चीज़ों से कोसों दूर हैं और समाज हित के सभी कार्यों में वो बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते हैं, जैसे कि रक्तदान करना, महामारी के समय भोजन व अन्य आवश्यक वस्तुएं पहुंचाना आदि। अपने सच्चे आध्यात्मिक ज्ञान से SantRampaljiMaharaj जी पूरे विश्व को एक कर रहे हैं और उनका नारा भी है, जीव हमारी जाति है, मानव धर्म हमारा, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई धर्म नहीं कोई न्यारा। हम लोग इंसान कहलाते ज़रूर हैं, लेकिन इंसानियत कहीं ना कहीं खो चुकी थी। SantRampaljiMaharaj जी वापस से उस इंसानियत को ज़िंदा कर रहे हैं। आखिर में एक और प्रमाण है जो कि कबीर परमात्मा ने स्वयं धर्मदास जी को बताया था, जो कि इस प्रकार है। जो मम संत सत उपदेश दृढ़ावे, बाके संग सब रार बढ़ावे। ये सब संत महंतन की करनी, धर्मदास मैं तो से वर्नी। इसमें कबीर परमात्मा ने धर्मदास जी को बताया है, जो एक पूर्ण सदगुरु होगा, जो कबीर परमात्मा के वास्तविक ज्ञान का प्रचार करेंगे, उनसे बाकी सब जितने भी धर्म गुरु होंगे वो झगड़ा करेंगे, वह उनकी बात को स्वीकार नहीं करेंगे, जिसका प्रमाण आपके सामने है। बाकी सब संत एक तरफ और SantRampaljiMaharaj जी एक तरफ। SantRampaljiMaharaj जी ने विश्व के सभी गुरुओं को आध्यात्मिक ज्ञान चर्चा के लिए भी न्योता दिया था, लेकिन आज तक एक भी गुरु सामने नहीं आए। उन्हें अच्छे से पता है कि ज्ञान के आधार पर वो SantRampaljiMaharaj जी के सामने नहीं टिक सकते। आज SantRampaljiMaharaj जी के जेल में होने के बावजूद उनके शिष्यों की संख्या बढ़ती ही जा रही है और विश्व भर में उनका ज्ञान छा गया है। आपको बता दें कि SantRampaljiMaharaj जी पे जितने भी आरोप लगे हैं वो सभी बेबुनियाद हैं और आठ केसों में वो बाइज़्ज़त बरी भी हो चुके हैं। वो दिन दूर नहीं है जब विश्व के सभी लोग SantRampaljiMaharaj जी को दिल से नमन करेंगे, क्योंकि वो एकमात्र संत हैं जो कि परमार्थ के लिए अपनी ज़िंदगी न्यौछावर कर चुके हैं। आज की भागदौड़ भरी दुनिया में सभी दुखी हैं। कोई किसी बीमारी से ग्रस्त है तो किसी को आर्थिक तंगी है, कोई मानसिक चिंताओं के कारण परेशान है। अगर आपको कोई दुख नहीं भी है तो भी ये सोचने की बात है कि एक दिन मृत्यु ज़रूर आएगी, उसके बाद क्या। आज का मानव पढ़ा लिखा और समझदार है। प्रमाणों को देखकर सभी दांतों तले उंगली दबा रहे हैं और SantRampaljiMaharaj जी की शरण जल्द से जल्द ग्रहण कर रहे हैं। हम आप सभी से भी अनुरोध करते हैं कि SantRampaljiMaharaj जी द्वारा किए गए मंगल प्रवचनों को ज़रूर सुनें, एक सच्ची आध्यात्मिक राह के ऊपर चलें और अपने आप को मोक्ष के अधिकारी बनाएं। धन्यवाद।